नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, लोकसभा चुनाव का आगाज हो चुका है और आपको मालूम है कि पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे चरण का मतदान भी संपन्न हो चुका है और पांचवें चरण का मतदान 20 तारीख को होना है। देखिए, 20 तारीख को पांच जगहों पर मतदान होना है। ये पांच सीटें हैं सारण, मुजफ्फरपुर, मधुबनी, सीतामढ़ी और हाजीपुर। तो इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि आखिर इन सीटों पर जातीय समीकरण क्या कुछ है और आपको हम ये भी बताएंगे कि आखिर इन सीटों पर मजबूत स्थिति में कौन दिखाई दे रहा है। तो आज हम इसी मुद्दे पर खरी खरी बातचीत करेंगे सीनियर जर्नलिस्ट रवि उपाध्याय जी से। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
जी, आपको भी शुक्रिया।
जी रवि जी, सबसे पहले तो हम Voting Percentage पर बातचीत करेंगे। देखिए, Voting Percentage 2019 की तुलना में काफी कम दिखाई दे रहा है। क्या लगता है आपको, पांचवें चरण में स्थिति वही रहेगी या फिर Voting Percentage कुछ बढ़ेगा?
नहीं देखिए, धीरे-धीरे प्रथम चरण, दूसरे चरण, तीसरे चरण में धीरे-धीरे वोटिंग तो बढ़ी है इसमें तो।
लेकिन फिर भी 2019 की तुलना में
हाँ, 2019 की तुलना में कम है।
हम्म।
तो ऐसे में लगता है कि पांचवें चरण में Voting Percentage अगर यदि मौसम का मिजाज अगर यदि ठीक रहा तो, तो मौसम का मिजाज अगर गर्मी तपिश नहीं रही तो निश्चित रूप से पांचवें चरण में आपको 20 तारीख को वोटिंग माने बम्पर होती हुई दिखाई पड़ेगी।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। बम्पर होती हुई दिखाई पड़ेगी, मतलब आप कह रहे हैं कि वोटिंग इज पैरेलल टू मौसम।
हाँ, बिल्कुल, वो मौसम पर ही डिपेंड करता है ना।
जी।
आप पहले भी देख लीजिए, फ़र्स्ट फेज में, सेकंड फेज में, थर्ड, फोर्थ में, जैसे जैसे मौसम का मिजाज बदला।
हम्म। लेकिन वोटर्स में उत्साह भी कम दिखाई दे रहा है।
हाँ, वोटर में उत्साह तो कम है इस बार, यह तो है।
जी।
जो जो पहले जो 2019 में था वह उत्साह इस बार 2024 में किसी भी कॉन्स्टिट्यूंसी में अब तक चार फेज का हो गया चुनाव, आपको वह उत्साह, वह उमंग नहीं दिखाई पड़ रहा है।
हम्म। हम्म। वो उत्साह। चलिए, अब हम एक एक सीट पर चर्चा करेंगे रवि जी, और शुरू करेंगे हम लोग सारण की सीट से। देखिए, सारण की सीट इस वक्त हॉट सीट बनी हुई है। आपको मालूम है कि एक तरफ है लालू प्रसाद यादव की बिटिया रोहिणी आचार्य, तो दूसरी तरफ है राजीव प्रताप रूडी। क्या खबर आ रही है सारण से?
देखिए, निश्चित रूप से अगर यदि सहानुभूति लहर एक तो है रोहिणी के पास, लेकिन सहानुभूति लहर ठीक है, वो अपने जगह पिताजी को दी है तो अपने ही पिता को वह दी है, किडनी दूसरे को तो दी नहीं है, यह बात है।
हम्म। अच्छा, हम्म। हम्म। जी।
लेकिन सहानुभूति लहर है उनके साथ, लेकिन उनके सामने मजबूत आपके उम्मीदवार भी खड़े हैं।
हम्म। हम्म, मतलब कि राजीव प्रताप रूडी मजबूत पहलवान,
निश्चित मजबूत पहलवान है और भाजपा के वो कद्दावर नेता भी माने जाते हैं। उनके लिए देखिए प्रधानमंत्री मोदी तक की सभा हो गई वहां, और वही नहीं, उसके बाद से राजनाथ सिंह, तमाम लोगों का कार्यक्रम एक वन बाई वन लगता चला जा रहा है, तो ऐसे में निश्चित रूप से आपको सारण में लड़ाई मजबूत है वहाँ।
हम्म, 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 नेक टू नेक वाली फाइट।
हाँ, अभी लालू प्रसाद यादव स्वयं कैंप कर रहे हैं, लेकिन यह बात भी देखना होगा कि लालू प्रसाद यादव की पत्नी को भी राजीव प्रताप रूडी ने ही हराया था, इसको नहीं भूलना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म।
और अब जो है सो उनकी बिटिया जो बाहर रहती थी, अब किडनी देने के कारण ही वह चर्चा में आई और यही उनके बारे में कहा जा रहा है कि पिता को उसने किडनी डोनेट किया है, तो यह एक सिंपैथेटिकल ग्राउंड, सहानुभूति की बात आम आवाम में कही जा रही है।
हम्म। हम्म। कही जा रही है।
बिल्कुल।
चलिए अब अगर हम दूसरी सीट की चर्चा करेंगे रवि जी, तो दूसरी सीट जिसकी हम चर्चा करेंगे वो है मुजफ्फरपुर की सीट। मालूम है हमें कि पहलवान आमने सामने कौन-कौन है, यानी कि एक तरफ अजय निषाद है तो दूसरी तरफ है राजभूषण निषाद। क्या लग रहा है इस बार मुजफ्फरपुर कौन फतेह करने जा रहा है?
देखिए, निषाद वर्सेस निषाद की लड़ाई, और अजय निषाद के पिताजी कैप्टन जयप्रकाश नारायण निषाद पूर्व केंद्रीय मंत्री, वह भी जाना पहचाना नेता, अब मैंने चेहरा है वो।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और इधर उनके साथ में एक और एड ऑन हो गया, एक और जुड़ गया, Mukesh Sahani सन ऑफ मल्लाह।
फायदा होगा।
ये माने अब देखिए, मल्लाह का वोट इन ब्लॉक गिरने की बात आ रही है कि वह गिरेगी तो निश्चित रूप से आपको अजय निषाद के पक्ष में, वह उसमें कहीं झोल झाल नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब इधर जो राजभूषण निषाद, राजभूषण निषाद जो सो भारतीय जनता पार्टी के इस बार टिकट से लड़ रहे थे, पिछली बार Mukesh Sahani के टिकट से लड़े थे जहां हार हुई थी।
4 लाख मतों से हारे।
हाँ बिल्कुल, तो वही हम बता रहे हैं कि इस बार जो है सो राजभूषण निषाद पर सवर्ण समाज का वोट चढ़ेगा और मुजफ्फरपुर यह बाहुल इलाका है, भूमिहार बाहुल इलाका है, तो ऐसे में भूमिहार वोट पर ही निर्भर है।
हम्म। हम्म।
और एक बात और देखना पड़ेगा, मुन्ना शुक्ला वहां पर प्रचार प्रसार करते हुए नजर आ रहे हैं
मुन्ना शुक्ला प्रचार प्रसार करते हुए नजर आ रहे हैं अजय निषाद के लिए।
अजय निषाद के लिए। अब क्यों करते आ रहे हैं?
जी जी।
क्योंकि वो खुद आरजेडी से वैशाली से कैंडिडेट हैं।
हम्म। बिल्कुल प्रत्याशी हैं। हम्म।
हाँ, तो यह अब भूमिहार जो वोट जो मुन्ना समाज का, वह किधर जाता है, यह देखने वाली बात होगी कि वह कहां तक वह वोट में डेंट कर पाते हैं।
हम्म।
और सन ऑफ मल्लाह Mukesh Sahani की इस बार लिटमस टेस्ट है इस सीट पर, पर्टिकुलर मुजफ्फरपुर वाली सीट पर, तो यह एक बड़ी बात आपको दिखाई पड़ रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म। मतलब ये देखना होगा कि Mukesh Sahani के आने का कितना फायदा होता है महागठबंधन।
बिल्कुल, Mukesh Sahani और मुन्ना शुक्ला, बिल्कुल।
हम्म। मुन्ना शुक्ला, मुन्ना शुक्ला जी। चलिए अब हम तीसरी सीट का जिक्र कर लेते हैं और तीसरी सीट जिसका हम जिक्र करेंगे वो है मधुबनी की सीट। मधुबनी में आपको मालूम है कि एक तरफ है अशोक यादव तो दूसरी तरफ है अली अशरफ फातमी। क्या लग रहा है रवि जी, कौन यहाँ पर मजबूत स्थिति में दिखाई दे रहा है?
देखिए, अली अशरफ फातमी समरीन पहले ऐसे समझिए कि वह जेडीयू में थे, उसको छोड़ करके आरजेडी में आए हैं।
हम्म। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो जो बात हम कहते हैं आप उससे इत्तेफाक हो सकता है न रखें, लेकिन एक बात है, वो जिस पार्टी में पहले थे उस पार्टी से सामने का उम्मीदवार कौन है उनका, यह देखिए।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो अशोक यादव एनडीए फोल्ड में है और इधर ये महागठबंधन में है, तो जेडीयू में से छोड़ करके आरजेडी में आए हैं अली अशरफ फातमी।
अशोक यादव। जी। हम्म। हम्म।
तो यह जेडीयू के सारे टैक्ट और फैक्ट को ये जान रहे हैं।
ये बड़ी बात कह दी आपने, बिल्कुल बिल्कुल जी।
हाँ, तो ये जब टैक्ट और फैक्ट जान रहे हैं मोहम्मद अली अशरफ फातमी, वही हम वही हम बताना चाह रहे हैं।
तो खेल आसान हो जाता है।
तो यह एक आसान सा होता हुआ दिख रहा है।
हम्म। तो फिर चक्रव्यूह जो है वो भेद लिया जाता है बड़े आसानी से।
निश्चित, जब आप फैक्ट जान रहे हैं और टैक्ट, उनका जो टैक्टिस है, टैक्ट का मतलब टैक्टिस, वह कौन सा किस तरह से वो क्या करने जा रहे हैं, तो यह जब सब कुछ अंदर का आदमी जाना हुआ होता है, जब इस पार्टी में आया है, तो निश्चित रूप से बड़ा जो है सो झटका जुड़।
जी जी बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
और देखिए वह एक जैसे मोदी की गारंटी की बात होती है, तो ये अपनी
हम्म। सुनने में आ रहा है कि मधुबनी में मोदी की गारंटी नहीं, लोग कुछ और ही गारंटी की बात कर रहे हैं।
वहां पर अली अशरफ फातमी की गारंटी है,
अच्छा, मधुबनी में फातमी जी की गारंटी चल रही है।
घर घर वो उनकी गारंटी की गूंज सुनाई पड़ रही है।
जी। हम्म।
और वह सब आ, कहा जा वही वही घर घर वही गारंटी कार्ड ही बांटी जा रही है।
एक गारंटी कार्ड भी घर घर बांटा जा रहा है। जी जी जी।
अभी तो देने का समय नहीं आया, जब जीत जाएंगे तब वो देंगे।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन यह कही जा रही है रसोई गैस की कीमत में कमी, महिलाओं के लिए एक लाख, तो यह सब बड़ी और भी आ, आ, रोजगार की बात, नौकरी की बात, तो यह सब पांच गारंटी है।
रोजगार की बात, नौकरी की बात, जी।
उसके अलावा अन्य सारी कई गारंटी हैं जो अली अशरफ फातमी की ओर से दी जा रही है, घर घर पहुंचाई जा रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अली अशरफ फातमी पूर्व केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं, उनको मालूम है कि हमको कहाँ पर क्या करना है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
वोट वही हम बता रहे हैं, फिर हम बता रहे हैं, टैक्ट और फैक्ट से अवगत हैं वो, इसलिए जान रहे हैं कि चुनाव में कैसे हमको खेल करना है, खेल करना है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। कैसे दिल जीतना है जनता का, कैसे खेल करना है। चलिए अब हम चौथी सीट पर आएंगे और चौथी सीट है सीतामढ़ी की सीट। क्या लग रहा है, एक तरफ पहलवान है देवेश चंद्र ठाकुर तो दूसरी तरफ है अर्जुन राय। क्या लग रहा है रवि जी, कौन मजबूत है, किसमें दम?
देखिए, मजबूत और मजबूत और कमजोर की बात नहीं है।
जी।
देवेश चंद्र ठाकुर एमएलसी हैं, लगातार जीतते आ रहे हैं कई वर्षों से, माने कई टर्म से।
हम्म। जी।
तो ऐसे में वह क्षेत्र कोई जाना पहचाना उनका सब लोग है, एक एक घर एक एक दरवाजा उनको पहचानता है।
हम्म।
तो और वह देवेश चंद्र ठाकुर के सामने जो कैंडिडेट हैं राष्ट्रीय जनता दल के, वह पूर्व सांसद है। और कई बार जो हम कहते हैं हुलुक बुलुक करना, तो हुलुक बुलुक करके इधर उधर करके भी आए हैं कभी।
हम्म हम्म। अच्छा, हुलुक बुलुक भी करते हैं।
हाँ हाँ करके गए, शरद यादव की पार्टी में थे, उस आरजेडी छोड़ के गए, फिर आए।
हाँ हाँ।
तो यह एक है लोगों के बीच में यह बिल्कुल बिल्कुल यह एक सवालिया निशान तो है उनके उस पे।
हम्म। क्रेडिबिलिटी पे सवाल। हम्म हम्म।
और देवेश चंद्र ठाकुर विकास वो जहां पर भी रहे, जिस एमएलसी से ही जब तक जितने बार जीते हैं वह विकास के डेवलपमेंट के नाम पर ही वो जीते हैं।
हम्म। जी। बिल्कुल।
और बाढ़ के समय में पहले सीतामढ़ी एकदम का एरिया लॉक हो जाता था, इधर उधर आना जाना मुश्किल होता था, तो उसको देवेश चंद्र ठाकुर ने बहुत हद तक पुल पुलिया ये कर कर के एक सरल और सुगम रास्ता बनाया है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो आप तो खुद गई हैं सीतामढ़ी, आपने खुद देखा है सीतामढ़ी का क्या हाल है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। जी। सीतामढ़ी में एक मजेदार चीज हमने देखी है कि एम वाई वोट बैंक में सेंधमारी कर ली है। देवेश चंद्र ठाकुर ने ये बड़ी सेंधमारी की और मुसलमान कह रहे हैं देवेश चंद्र ठाकुर, देवेश चंद्र ठाकुर, ऐसा क्यों हो गया?
देखिए, वो जात पात से अलग हट करके वो न किसी का जात पूछते हैं न पात पूछते हैं, वो सबके लिए इक्वली मदद करते हैं।
जी। हम्म।
तो यह एक उनकी यूएसपी देवेश चंद्र ठाकुर की यही है।
जो लालू तेजस्वी की टेंशन बढ़ा सकती है।
निश्चित रूप से वो, अरे तो बिहार विधान परिषद के सभापति हैं तो ऐसे भी तो जिस चेयर पर हैं वो टेंशन बढ़ाने वाला ही चेयर है, तो वह कोई दिक्कत नहीं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
देखिए, वह वही उनके पास में उनकी पकड़, उनकी पहचान देवेश चंद्र ठाकुर की यही है।
हम्म। यही पहचान है।
बिल्कुल।
चलिए अब हम आखिरी सीट का जिक्र कर लेते हैं। आखिरी सीट है हाजीपुर की सीट और ये ऐसी सीट है जो हॉट सीट काफी टाइम से बनी हुई थी। आपको मालूम है कि यहाँ पर हैं चिराग पासवान एक तरफ तो दूसरी तरफ हैं शिवचंद्र राम। क्या लगता है रवि जी, क्या होगा हाजीपुर में? लड़ाई है हाजीपुर में?
देखिए, जो खुद स्टार प्रचारक हैं चिराग पासवान, पूरे क्षेत्र में, अपने क्षेत्र में वो तो वो दूसरे के लिए प्रचार कर रहे हैं, तो ऐसे में आपको समझना पड़ेगा कि रामविलास पासवान की लेगेसी को के लिए वह फाइट करते हैं।
जी। हम्म। हम्म। और नामांकन में भीड़ भी हमने दिखाई है, अब बोलने की जरूरत तो है नहीं।
हाँ, प्रधानमंत्री नहीं, नहीं, मोदी ने कह दिया, जब नरेंद्र मोदी ने उनकी सभा में कर दिया तो अब उसके बाद में कुछ बचा है क्या?
जी।
अब तो कुछ नहीं किया।
बचा है, लड़ाई बची है क्या?
अब सिर्फ नरेंद्र नरेंद्र मोदी ने भी कहा कि इनके पिताजी जो रामविलास पासवान थे, जितने मत से जीते थे तो उससे अन, बड़ा अंतर करके इनको जिता के भेजना है।
जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो यह बात क्लियर है, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
वहाँ वहाँ इनकी लड़ाई ही नहीं है एक तरह से, बिल्कुल लड़ाई नहीं है, एकदम इस बात को मान के चलिए।
लड़ाई ही नहीं है सर, बिल्कुल बिल्कुल।
वहाँ
इस बात को मान के चलिए। अच्छा, हम ये भी आपसे समझना चाहेंगे रवि जी कि अगर जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा कि पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे चरण का मतदान संपन्न हो चुका है, यानी कि 19 सीटों पर मतदान हो गया है। क्या लगता है रवि जी, ये काफी कठिन सवाल होगा, NDA को कितनी सीट इस 19 में से और महागठबंधन को कितनी सीट?
देखिए, हम पहले चरण में जब मतदान हुआ है तो वो चार सीटों पर, तो उसमें आपको औरंगाबाद में देखिए मुकाबला मुकाबला आपको दिखाई पड़ा है, ठीक है, वहां पर कठिन दौर है।
हम्म। ठीक है। हम्म। जी जी। हम्म।
गया में आपको जो है सो जीतन राम मांझी की बात जो है तो वो वहां पर उनको एज मिलता हुआ दिखाई दिखाई पड़ रहा है।
हम्म। दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है, जी।
नवादा में आपको जिस तरह से संतोष कुशवाहा
हम्म।
लड़ाई में है है वहाँ पर लड़ाई।
हम्म। है लड़ाई में जी।
हाँ, तो उसके बाद से जमुई में अरुण भारती तो दिखाई पड़ रहा है, चिराग पासवान के बहनोई हैं, तो चिराग पासवान की वह सीट थी जमुई सुरक्षित, तो इसलिए उसमें कोई इफ़ बट नहीं है, नहीं है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नहीं है, नहीं है जी।
अब हम चलते हैं दूसरे चरण में, मोहम्मद जावेद किशनगंज, और उनकी लड़ाई है आ, मास्टर मुजाहिद से, तो वो जेडीयू के उम्मीदवार हैं NDA से, तो वो मोहम्मद जावेद ठीक है, एंटी इनकम्बेंसी है इनके बाद, लेकिन वहाँ पर लोग जो मुस्लिम बहुल इलाका है इसको समझना पड़ेगा, और वोट उसको इस बार ठोंक करके मोहम्मद जावेद को लोग दिया है।
हम्म। मुजाहिद मुजाहिद बिल्कुल। हम्म हम्म। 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 लोगों ने दिया है वो?
हाँ, लेकिन जबकि इनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी था, इसके बावजूद इनको वोट पड़ा है, लेकिन लड़ाई यहाँ पर भी है कांटे की।
अच्छा। उसके बावजूद इसके बावजूद जी। हम्म हम्म
पूर्णिया में पप्पू यादव है, राजेश संजय पप्पू यादव, उसमें कहना ही नहीं है, वो एकदम
हम्म। हम्म निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं बम्पर वोटों से ऐसा लग रहा है।
जनता ही नहीं नहीं जनता ही चुनाव उनके लिए लड़ रही थी, इसलिए इस पर कोई इफ़ बट की बात नहीं है।
जी। हम्म।
अब हम लोग कटिहार चलें, कटिहार में कौन खेल हो गया वहाँ, तारिक अनवर की जीत हुई है, तारिक अनवर वहां से जीतते जीतते हुए नजर आ रहे हैं, माने जो अभी तक अभी तक का, हाँ, इसलिए कटिहार में।
खेल हो गया क्या? खेल हो जी। हम्म जो अभी तक की ग्राउंड से खबर आ रही है जी।
अब चलिए हम लोग भागलपुर, भागलपुर में लड़ाई है आपको अजीत शर्मा, हाँ, और अजय मंडल के बीच में लड़ाई वहां पर है, फंसी हुई है।
हम्म। लड़ाई है नेक टू नेक वाला अजय मंडल। हम्म हम्म।
उसी तरह से बांका में भी लड़ाई फंसी हुई है।
लड़ाई फंसी हुई है लड़ाई।
हाँ, गिरधारी यादव, दो यादवों के बीच में, जैसे मुजफ्फरपुर में निषाद वर्सेज निषाद में है, इसी तरह से बांका में गिरधारी यादव वर्सेज
हम्म। बिल्कुल। हम्म जयप्रकाश यादव जी।
जयप्रकाश यादव के बीच में यहाँ पर लड़ाई फंसी है, दो यादवों की लड़ाई।
हम्म।
तीसरे चरण में हम लोग चले वहां पर सुपौल, सुपौल में भी आपको फाइट है वहां।
हम्म। फाइट है। फाइट जी।
अच्छा, उसी तरह से अररिया में भी, अररिया में भी जोरदार मुकाबला है वहाँ।
जोरदार मुकाबला है जी।
हाँ, अररिया में भी आप उसको किसी को एज नहीं बता सकते, वहां पर भी कांटे का मुकाबला है।
हम्म। ठीक है।
मधेपुरा में दो यादवों के बीच में टक्कर है।
हम्म हम्म।
अब वहां पर क्या यादवों ने निर्णय लिया, क्या यादव करते हुए नजर आएंगे, यह देखने वाली बात है।
हम्म। हम्म देखने वाली बात होगी जी।
अब खगड़िया में, खगड़िया में आपको मालूम है कि क्या स्थिति हुई है, खगड़िया में कौन उम्मीदवार बना और किसको जो अंदरी बाहरी का बाहरी की लड़ाई हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो खगड़िया में आप यह नहीं कह सकते आज के डेट में कि जो है सो NDA के जो उम्मीदवार हैं लोक जनशक्ति राजेश वर्मा, वह बहुत कड़े कड़ा संघर्ष वहां होता हुआ, संघर्ष बहुत कड़ा है वहां, वहां पर बहुत कड़ा संघर्ष है और इसको आप हल्के में खगड़िया को नहीं ले सकते आप बिल्कुल।
हम्म। हम्म। राजेश वर्मा जी। वहां पर भी संघर्ष है संघर्ष है जी जी। हम्म। नहीं ले सकते हैं। हम्म।
हालांकि राजेश वर्मा ने कवर अप करने की कोशिश की लास्ट क्षण में, लेकिन मुकाबला है वहां बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म हम्म हम्म। मुकाबला है नेक टू नेक फाइट वहां पर है जी।
अब चौथे चरण में हम लोग चलें, दरभंगा, उजियारपुर, समस्तीपुर, Begusarai और मुंगेर।
हम्म हम्म। हम्म।
तो दरभंगा में देखिए अंतिम क्षण में जो है सो गोपाल जी ठाकुर के पक्ष में वोट माने हाँ फुल राइज होके पड़ा, वो बीजेपी उम्मीदवार वहां से।
पड़ गया। हम्म।
बिल्कुल।
वहाँ कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है।
उजियारपुर चलिए, उजियारपुर में आप देखिए किस तरीके से धमौन
हम्म। हम्म। यादवों ने खेल कर दिया।
यादवों ने खेल कर दिया। आप तो गई थी धमौन, आप तो धमौन में उत्तरी धमौन एक वहाँ पर धमौन का इलाका है, तो वह वहाँ के यादव एक मुश्त उजियारपुर के Nityanand Rai को वोट किया है, उसमें कहीं कोई इफ़ बट नहीं है।
जी बिल्कुल बिल्कुल। इफ़ बट नहीं है।
और कुशवाहा वोट भी, कुशवाहा के गांव में आप जाके देखिए, कुशवाहा का वोट भी, हाँ आप गई थी आप, तो वहां पर कुशवाहा वोट भी में भी डेंट, बड़ा डेंट लगा है उसमें, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। मैं गई थी, मैं गई थी, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, बड़ा डेंट लगा जी। हम्म, मतलब कि लालू तेजस्वी ने जो कुशवाहा कार्ड खेला वो भी वहां पर चलता हुआ तो दिखाई नहीं दिया रवि जी।
और दिखाई नहीं दिया। और देखिए सवर्ण का जो वोट है, अपर कास्ट का जो वोट है, वह सब एकदम परंपरागत वोट है, उसमें आप इधर उधर नहीं कर सकते, वह सब ठोक करके पड़ा है, ठोक करके।
हम्म, हम्म। नहीं कर हम्म।
और अब चलिए हम लोग समस्तीपुर सुरक्षित, वहां पर दो पिता माने
हम्म। बेटा वर्सेस बिटिया। जी।
बिल्कुल बिल्कुल, तो वो देखिए दो मंत्रियों के पुत्र और पुत्री की लड़ाई है, तो वो वहां पर और दोनों के पिता जो है सो नीतीश कैबिनेट में है, दोनों की प्रतिष्ठा दाव पर है, तो यहाँ मुकाबला दिखाई पड़ रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और देखिए वहाँ सोशल इंजीनियरिंग निश्चित रूप से चिराग पासवान ने की है, पासवान और चौध माने पासी की लड़ाई यहाँ पर है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये कहाँ तक कितना वोट अगर यदि पासी का तोड़ पाते हैं, क्योंकि देखिए आज तक उस सीट पर आप देखिएगा हजारी परिवार नहीं हारा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
जब भी माने वहाँ लड़ाई माने होती रही है तो वहाँ पर कहीं ना कहीं अब थोड़ा सा समीकरण को देखने से आपको समझ में आएगा, लेकिन कहीं ना कहीं अशोक चौधरी की बिटिया, उसको NDA का जो वोट जो पड़ता हुआ मिल गया, वो वहां पर एज मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है यहाँ पर।
जी। हम्म। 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 मतलब कि बिटिया का पलड़ा जो है वो भारी दिखाई दे रहा है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, ऐसे भी बिटिया का पलड़ा भारी ही होता है।
जी। भारी होता है। हाँ जी।
तो ये अब हम लोग चलते हैं Begusarai.
हम्म, हम्म।
Begusarai में वहां पर Giriraj Singh का मुकाबला बहुत टसल का है अवधेश राय से।
अवधेश राय से।
ये अभी आप नहीं कह सकते कि क्या होने जा रहा है।
अच्छा। अच्छा, वहाँ खेल हो सकता है।
हाँ, खेल वहाँ हो सकता है, वहाँ पर इस तरह से नहीं है, इतना झोल झाल नहीं है वहाँ, बहुत टफ माने कांटे का संघर्ष है।
खेल हो सकता है। हम्म, हम्म।
अब हम लोग मुंगेर पर बात,
मुंगेर में तो खेल हो गया रवि जी।
हाँ मुंगेर में खेल हुआ है, हाय तौबा हो हल्ला पूरा जो है बूथ हाँ हाँ बूथ कैप्चरिंग पर असलहे भी तैयार थे, ये भी जान लीजिए कि कभी से भी चमक सकता था, तो वह सब भी तैयारी थी दोनों तरफ से, दोनों तरफ से, ऐसा नहीं कि एक ही तरफ से, इधर अगड़ा बनाम पिछड़ा होता, इधर असलहा निकलता और मैंने चमकता, वह कहीं ना कहीं वह होता हुआ नहीं दिखा।
हाँ। बूथ कैप्चरिंग के लिए पत्र भी लिख दिया गया, बड़ा शक भी जाहिर कर दिया गया। जी जी जी। हम्म, हम्म। दोनों तरफ से। जी जी। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन यह कवायद तो यही थी।
कवायद तो यही थी।
आप देख रही हैं कि जिस
अनीता देवी ने तो बड़े-बड़े आरोप लगा दिए, गाड़ी पर हमला।
अनीता देवी का गाड़ी गाड़ी पर हमला, गाड़ी चूर चूर हो गया, उनके माथा में, हाँ, वो जो महिलाएं जो अपने क्लिप लगाती हैं वो क्लिप में भी दिखा रही चोट, तो यह सब कुछ न कुछ कवायद माने मजबूत हुआ।
जी जी, चोट भी आई पैर में। जी। हम्म, हम्म।
लेकिन जो भूमिहार समाज के वोटर हैं वह एकदम पूरी मुस्तैदी के साथ अपने अपने बॉर्डर बॉर्डर पर खड़े रहे, डटे रहे, लाठी डंडा के साथ कि इधर उधर हम झोल झाल नहीं होने देंगे, यह सब।
हम्म। हम्म। खड़े रहे। जी जी जी। हम्म।
तो यह बहुत वहां पर, लेकिन अब जो दिखाई पड़ रहा है उसमें मैनेजमेंट गुरु, होम्योपैथिक के डॉक्टर, हाँ, Lalan Singh का मैनेजमेंट तो भाई मैनेजमेंट गुरु है, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। हम्म, Lalan Singh.
और साथ में दवाई भी मीठा मीठा देते हैं होम्योपैथिक वाला, तो दवाई भी अच्छा इलाज कर दिया होम्योपैथिक दवाई दे करके, स्लो हाँ इलाज हुआ है, खेल हुआ है।
हम्म, हम्म, अच्छा इलाज कर देते हैं। जी, तो इलाज हो गया, खेल हो गया, खेल हुआ है। तो सुना आपने क्या कुछ कहा है रवि उपाध्याय जी ने, तफसील से हम लोगों ने चर्चा की है और आपको बताया है कि 20 तारीख को जहां-जहां पर मतदान होना है वहां की स्थिति क्या है। तो ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।